नमस्कार इंडिया, स्वागत है आप सभी का Tricks Expert पे। मैं गौरव कुमार आज आप सभी को इस वीडियो में यह बताऊंगा कि कीटनाशक रसायनों का न्यायसंगत इस्तेमाल क्या हो सकता है और हमें जब कीटनाशक रसायन हम यूज़ करते हैं तो उस वक्त हमें क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, इस पर हम आज बात करेंगे। दोस्तों, कीटनाशक का स्वभाव जहरीला होने के कारण उनके उपयोग के दौरान किसानों को खेत में काम करने वाले मजदूरों एवं जानवरों के स्वास्थ्य पर बुरा असर होने का खतरा बना रहता है। किटनाशको का संतुलित एवं अनुचित मात्रा पर्यावरणीय घटकों पर प्रतिकूल प्रभाव भी डालता है, यानी कि नेगेटिव इफेक्ट डालता है। इसलिए कीटनाशकों को खेती वैज्ञानिक के सलाह परामर्श से ही हमें उपयोग एवं स्वास्थ्य की सुरक्षा को देखते हुए इस्तेमाल करना चाहिए। लेकिन बहुत से किसानों को कीटनाशकों के उचित मात्रा व सुरक्षा के बारे में ज्ञान नहीं होता है या इसे महत्व नहीं देते हैं। वो वो सिर्फ ज़्यादा उत्पादन के लिए कीटनाशकों का प्रयोग जैसे तैसे करते हैं। लेकिन कीटनाशकों से स्वास्थ्य की सुरक्षा एवं पर्यावरण को टिकाऊ बनाए रखने के लिए कृषि प्रसार सेवकों, उद्योगों एवं खेतों में काम करने वाले मजदूरों का यह कर्तव्य है कि कीटनाशक कीटनाशकों से सुरक्षा के उपयोगों को जन जन तक पहुंचाए। जैसे कि फुटपाथ डीलरों या गैस गैर लाइसेंस प्राप्त व्यक्ति से कभी भी कीटनाशक ना खरीदें। पूरे सीजन के लिए थोक में कीटनाशक ना खरीदें। कंटेनर पर बिना अनुमोदित लेबल के कीटनाशक ना खरीदें। कभी भी समाप्त हो चुकी अवधि वाला कीटनाशक ना खरीदें। लीक ढीले गैर सीलबंद कंटेनर वाले सील कीटनाशक ना खरीदें। घर के परिसर में कीटनाशक कभी भी संग्रहित ना करें। कभी भी मूल कंटेनर से कीटनाशक दूसरे कंटेनर में ना डालें। खरपतवार नाशक के साथ कीटनाशक को संग्रहित ना करें। बच्चों को संग्रहण करने वाली जगह पर प्रवेश ना करने दें। कीटनाशक धूप या बारिश के पानी के संपर्क में भी नहीं आना चाहिए, इस बात का भी आप ध्यान रखें। कभी भी भोज्य चारे वाली अन्य खाद्य सामग्री के साथ भी कीटनाशक का परिवहन ना करें। कभी भी सिर, कंधे या पीठ पर थोक में कीटनाशक लाने की भूल ना करें। मैले या स्थिर पानी का प्रयोग ना करें। सुरक्षात्मक वस्त्र पहने बगैर कभी भी छिड़काव वाला घोल तैयार नहीं करना चाहिए, इससे आपके स्वास्थ्य पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है।
कीटनाशक इसका घोल शरीर के किसी भी अंग पर ना गिरने दें, अन्यथा रिएक्शन हो सकता है, एलर्जी भी हो सकती है। उपयोग के लिए कंटेनर के लेबल पर दिए गए निर्देशों को पढ़ने से कभी भी परहेज ना करें। अगर आप पढ़ने में सक्षम नहीं हैं तो किसी पढ़े लिखे व्यक्ति से उस चीज़ की जांच परख करवा लें, उसके बाद ही उसका प्रयोग करें। तैयार करने के 24 घंटे के बाद कभी बच गए छिड़काव वाले घोल का उपयोग दोबारा करने की भूल ना करें। थोड़े पैसे बचाने के चक्कर में आपके पूरे उत्पादन में समस्या उत्पन्न हो सकती है। दानों को पानी के साथ ना मिलाएं, स्प्रे टैंक को सूंघे नहीं, अधिक मात्रा का प्रयोग ना करें, इससे पौधों का स्वास्थ्य और पर्यावरण पर प्रभावित हो सकता है। कीटनाशक के छिड़काव के दौरान न खाएं, न पिएं, न धूम्रपान करें या न कुछ ही चबाएं। रिसाव वाले या दोषपूर्ण उपकरणों का प्रयोग भी ना करें। दोषपूर्ण सिफारिशों न किए गए नोज़ल का उपयोग करें। अवरुद्ध नोज़ल को मुंह से ना फूकें या फिर साफ करें, इसकी बजाय स्प्रेयर से बंधे टूथब्रश का प्रयोग करें। खरपतवार नाशक कीटनाशक दोनों के लिए एक ही स्प्रेयर का उपयोग ना करें। सिफारिश की गई मात्रा और सांद्रता की तुलना में अधिक मात्रा और सांद्रता का प्रयोग ना करें। गर्म धूप वाले दिन या तेज हवा की स्थिति में छिड़काव ना करें। बारिश से बिल्कुल पहले और बारिश के तुरंत बाद छिड़काव ना करें। बैटरी चलित यूएलबी स्प्रेयर से छिड़काव के लिए E M S B L सांद्र फार्मूलेशन का उपयोग नहीं करना चाहिए। हवा की दिशा के विपरीत छिड़काव कभी भी ना करें, उससे नाक के माध्यम से, मुंह के माध्यम से या फिर आपके आंख में वो लिक्विड जा सकता है। कीटनाशक मिलाने के लिए उपयोग में लाए गए कंटेनर और बाल्टी की पूरी तरह धुलने के बाद भी घरेलू उद्देश्य के लिए कभी भी उपयोग हमें नहीं करना चाहिए। बिना सुरक्षात्मक वस्त्र पहने छिड़काव के बाद तत्कालीन उपचारित खेती में कभी भी प्रवेश न करें। बच गया छिड़काव वाला घोल तालाब या जल क्षेत्र आदि के पास भी नहीं बहाना चाहिए, उससे पूरा पानी दूषित हो जाएगा। कीटनाशकों के खाली कंटेनरों का अन्य सामग्रियों के संग्रहण के लिए फिर से इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। नहाने, कपड़े धोने से पहले कभी भी खान पान धूम्रपान ना करें। चिकित्सक को विषाक्तता के लक्षण ना दिखाकर जोखिम ना ले, क्योंकि इससे रोगी का जीवन खतरे में पड़ सकता है। तो इन बातों का हमें ध्यान देना चाहिए जब हम कीटनाशक का प्रयोग अपने खेतों में करते हैं अपने उत्पादन के लिए। आने वाले वीडियो में मैं आपको कीटनाशक खरीदते वक्त क्या समझ सावधानी बरतनी चाहिए, कीटनाशक के भंडारकरण के दौरान क्या सावधानी बरतनी चाहिए, हैंडलिंग करते समय सावधानी और दानेदार कीटनाशक इस तरह से प्रयोग किया कैसे किया जाना चाहिए और कई अन्य विषय पर कीटनाशक से संबंधित जानकारी दूंगा। इसके लिए आप हमारे चैनल Tricks Expert को सब्सक्राइब कर लीजिए और बने रहिए हमारे साथ हमारे अगले अपडेट्स के लिए। और अभी हमें फ़िलहाल दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखें। कोई भी क्वारी क्वेश्चन सजेशन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। जय हिंद, जय भारत।